हेलो एवरीवन, मैं हूँ Luxmi tanwer और आज हम वापस से अपना एक चैप्टर कंप्लीट, चैप्टर का एक टॉपिक कंप्लीट करेंगे। चैप्टर का नाम है माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर। सबसे पहला टॉपिक हमने किया था कि हाउस होल्ड एक्टिविटीज़ में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का यूज़ कहाँ होता है। उसके बाद हमने कॉमर्शियल और इंडस्ट्रियल लेवल पर देखा। आफ्टर दैट अब देखेंगे आप माइक्रोब्स इन Sewage treatment, कि माइक्रोब्स का यूज़ सीवेज को ट्रीट करने के लिए भी, मतलब जो आपके सीवेज का वाटर होता है, नालियों का जो पानी होता है, उसे ट्रीट करके, अ, करने में हम इनका यूज़ करते हैं। तो क्यों हम सीवेज को ट्रीट करते हैं इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे, पहले जानेंगे। <clears throat> We know that large quantities of waste water are generated every day in cities of the town, cities and towns. शहरों में और टाउन्स में, कस्बों में या फिर गांव में हर जगह सीवेज, अ, नालियाँ बनी होते हैं। तो ये जो वाटर होता है बेटा, हर, अ, एक बड़ी क्वांटिटी में हम वाटर वेस्ट करते हैं। वेस्ट वाटर हमारे घरों से निकलता है। A major component of this waste water is the human excreta. और जो मेजर कंपोनेंट होता है इस वेस्ट वाटर का, वो क्या होता है? ह्यूमन एक्सक्रीटा होता है। मतलब पानी, वाटर को वेस्ट, वेस्ट वाटर मेजोरिटी जो हमारे, आ, आ, कहते हैं जो वॉशरूम का पानी जो होता है उसे वेस्ट वाटर में रखा जाता है, ठीक है। गटर के पानी को वेस्ट वाटर में रखा जाता है मेनली, क्योंकि उसमें ह्यूमन एक्सक्रीटा होता है और ह्यूमन एक्सक्रीटा में लार्ज अमाउंट में ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट होता है। This municipal waste water is also called sewage. इस म्युनिसिपल वेस्ट वाटर को, मतलब इस ह्यूमन एक्सक्रीटा के वेस्ट वाटर को क्या कहते हैं? सीवेज कहते हैं। इट कंटेन्स, मतलब जो गटर के पानी होते हैं ना, आपने देखा होगा, अ, इनका सीवेज अलग-अलग होता है, अलग बना रहता है, इनका अलग एक अलग पाइप होता है जिनमें से इनका पानी निकल के जाता है। It contains large amount of organic matter and microbes. इसमें लार्ज अमाउंट में ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट होता है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट होते हैं। ऑर्गेनिक मैटर क्यों प्रेजेंट होता है? क्योंकि आपने देखा है कि हम खाना खाने के बाद जो अनडाइजेस्टेड फूड है, जो हम डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं, वो ऑर्गेनिक मैटर वाटर के साथ मिक्स होके वाटर में आ जाता है। <clears throat> Many of which are pathogenic. जो माइक्रोब्स इसमें प्रेजेंट होते हैं वो इनमें से बहुत सारे माइक्रोब्स पैथोजेनिक मतलब डिजीज़ कॉज करने वाले होते हैं। Have you ever wondered where this huge quantity of sewage और urban waste water is disposed of daily? क्या आपको, मतलब आपने कभी सोचा है कि जो इतना बड़ी अमाउंट में जो ये वाटर होता है सीवेज का, इसे या फिर अर्बन एरिया का, शहरों का, ये कहाँ जाकर डिस्पोज किया जाता है, डेली कहाँ डिस्पोज होता है? This can't be discharge into the natural water bodies like river और स्ट्रीम्स डायरेक्टली। ये पानी डायरेक्टली नदियों में और स्ट्रीम्स में नहीं छोड़ा जा सकता। You can understand why, आप सोच सकते हो कि ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्यों, क्यों डायरेक्टली हम इसे नहीं डाल सकते बिफोर डिस्पोजल, क्योंकि आप जानते हो कि अगर इस पानी को हम डायरेक्टली रिवर्स में डाल देंगे तो रिवर का पानी भी वेस्ट हो जाएगा, मतलब पॉल्यूटेड हो जाएगा। बिफोर डिस्पोजल, डिस्पोज करने से पहले, हैंस मतलब डिस्पोज करने से पहले, हैंस इसलिए sewage is treated in sewage treatment plant. तो सीवेज को डिस्पोज करने से पहले उसे ट्रीट किया जाता है सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स में। सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स में सीवेज के वाटर को ट्रीट किया जाता है, जिसको एस टी पीज भी बोलते हैं, to make it less polluting. तो इस पानी को कम से कम पॉल्यूटेड बनाने के लिए पहले इसको ट्रीट किया जाता है, इसकी सफाई की जाती है। मतलब treatment of waste water is done by heterotrophic microbes naturally present in the sewage. Naturally इस सीवेज के पानी में माइक्रोब्स प्रेजेंट होते हैं जो हेट्रोट्रॉफिक इन नेचर होते हैं। हेट्रोट्रॉफिक इन नेचर का मतलब जो उसके ऑर्गेनिक मैटर पर फीड करेंगे, ठीक है। This treatment is carried out in the two stages. जो ये ट्रीटमेंट है, मतलब water waste treatment, water sewage treatment जो है वो टू स्टेजेस में कंप्लीट होता है। नंबर वन है प्राइमरी ट्रीटमेंट। प्राइमरी ट्रीटमेंट को फिजिकल ट्रीटमेंट भी कहा जाता है क्योंकि इसमें फिजिकल रिमूवल ऑफ पार्टिकल्स होता है। Basically physical removal of particles होता है, दो स्टेप, हाँ, रिमूवल ऑफ पार्टिकल्स होता है लार्ज और स्मॉल पार्टिकल्स का, ठीक है। From the sewage through filtration और सेडिमेंटेशन। प्राइमरी ट्रीटमेंट में दो प्रोसेसेस हैं, एक तो है फिल्ट्रेशन और एक होता है सेडिमेंटेशन। फिल्ट्रेशन का मतलब होता है छानना और सेडिमेंटेशन का मतलब होता है बैठना, आप जानते हो, ठीक है। These are removed in stages. Initially floating debris in removed by the sequential filtration. Bar bar sequential filtration करके कि पहले, पहले एक बड़ा फिल्टर होगा, फिर छोटे फिल्टर्स होंगे, फिर पतली जालियों वाला फिल्टर होगा, जिससे धीरे धीरे करके, अ, वेस्ट को फिल्टर कर लिया जाता है, ठीक है। तो जितनी भी मोटा मोटा कचरा होता है उसमें से वो फिल्टर करके निकाल दिया अलग। उसके बाद क्या होता है, फ्लोटिंग डेब्रिस का मतलब है जो उसमें तैरती हुई चीज़ें, गंदगी है जो डेब्रिस, ठीक है। देन द ग्रिट, उसके बाद बचा क्या, रेत, सॉइल, स्मॉल पेबल्स, छोटे छोटे कंकड़, ठीक है, are removed by the sedimentation process. तो उनको कैसे निकालेंगे, सेडिमेंटेशन प्रोसेस से। मतलब पानी को थोड़े टाइम के लिए हम स्टेगनेट बिना छेड़छाड़ करे छोड़ देंगे, आप देखोगे कुछ टाइम बाद उसकी जो इम्प्योरिटीज़ है वो बैठ जाएंगी नीचे। उसे नीचे बैठे हुए, अ, गंदगी को क्या कहते हैं हम, पेबल्स को स्लज कहते हैं। देन द सेडिमेंटेशन और solids that settle form, form the primary sludge. <clears throat> दो तो सेडिमेंटेशन टैंक में जहाँ पे हमने पानी को इकट्ठा किया है तो उसमें जो इम्प्योरिटीज, जो पेबल्स और जो सॉइल के पार्टिकल्स नीचे बैठ गए हैं उसे क्या कहेंगे हम? स्लज कहेंगे। और जो ऊपर पानी रह गया उसे क्या कहेंगे? इफ्लुएंट। ठीक है, तो सुपरनेटेंट फॉर्म को कह दिया इफ्लुएंट, और नीचे वाले सॉलिड सब्सटेंसेस को क्या कह दिया? प्राइमरी स्लज। अच्छा, अब क्या करना है, इफ्लुएंट को primary settled tank is taken from the secondary treatment. अब ऊपर से इफ्लुएंट को हमने निकाल लिया, मतलब जो पानी, साफ पानी रह गया ना ऊपर, उसको हमने निकाला दूसरे टैंक में और उसे सेकेंडरी ट्रीटमेंट के लिए ट्रांसफ़र कर दिया। अब क्या करना है, प्राइमरी इफ्लुएंट जो सेकेंडरी ट्रीटमेंट के लिए ट्रांसफ़र कर दिया है उसे सेकेंड बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट भी कहते हैं सेकेंडरी ट्रीटमेंट को। अब क्या करना है, primary effluent is passed into the large aeration tank. इस प्राइमरी इफ्लुएंट को एक एरेशन टैंक में ट्रांसफ़र किया जिसमें एयर आएगी जाएगी। ठीक है, एक बड़ा टैंक, लार्ज एरेशन टैंक में जो आपको दिखा रखा है 10.6 फिगर में, देख रहे हो आप यहाँ पे एक बड़ा टैंक यहाँ पे आपको नजर आ रहा है, ये टैंक है। ठीक है, इसमें जो बीच में दिखाई दे रहा है ये भी क्या टैंक का एक पार्ट ही है, बड़े-बड़े इसमें कैबिन्स बने हुए हैं, बड़े टैंक में ट्रांसफ़र कर दिया। और इसमें क्या होगा, this allow vigorous where it is constantly agitated mechanically and air is pumped into it. अब इस टैंक को ज़ोर ज़ोर से एजिटेट किया जाएगा, मतलब घोल किसी चीज़ को हिलाना, ज़ोर ज़ोर से एजिटेट करना, ठीक है, एजिटेट किया जाएगा और उसमें एयर पंप करी जाएगी, क्योंकि एक ऐसा टैंक है, एरेटेड टैंक है। अब एयर की प्रेजेंस में aerobic bacteria, this allows vigorous growth of useful aerobic microbes into flocs. इसमें जो यूजफुल माइक्रोब्स एरोबिक बैक्टीरिया होते हैं उनकी विग्रस ग्रोथ मतलब ज़्यादा ग्रोथ होगी उनकी, और वो क्या बना लेंगे, फ्लॉक्स बना लेंगे, मतलब गुच्छे बना लेंगे। फ्लॉक का मतलब होता है कि जब बैक्टीरिया और फंगस आपस में एसोसिएट कर लेंगे, ठीक है, बैक्टीरिया के और फंगस का एसोसिएशन हो जाएगा और उन्हें क्या कह देंगे हम, फ्लॉक कह देंगे, और मैश लाइक स्ट्रक्चर बना लेंगे वो, मतलब मिक्स हो जाएँगे दोनों। एसोसिएशन का मतलब आपको जानते हो, जुड़े हुए, ठीक है। तो मैश फ्लॉक्स बन जाएँगे, पानी में जोर जोर से एजिटेट करेंगे तो वहाँ पे फ्लॉक्स बन जाएँगे। तो while growing these microbes consume the major part of the organic matter in the effluent. तो इफ्लुएंट मतलब जो पानी हमने निकाला था ऊपर से, उसमें जो भी ऑर्गेनिक मैटर बचा कुचा है उसको क्या कर देंगे, वो डाइजेस्ट कर लेंगे, <coughs> हाँ, उसे कंज्यूम कर लेंगे वो। This is significantly reduce the BOD, और धीरे धीरे करके बीओडी, पानी की बीओडी कम हो जाएगी। बीओडी बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, किसी भी ऑर्गेनिक मैटर को डाइजेस्ट करने के लिए ऑर्गेनिक मैटर को डाइजेस्ट करते हैं एरोबिक बैक्टीरिया, और एरोबिक बैक्टीरिया को ग्रोथ करने के लिए या फिर डाइजेस्ट करने के लिए चाहिए ऑक्सीजन। तो जितना ऑर्गेनिक मैटर होगा उतना बैक्टीरिया उसे डाइजेस्ट करेगा और उतना ही ऑक्सीजन उसे चाहिएगी, ठीक है ना। तो जिस भी वाटर की बीओडी जितनी ज़्यादा होती है वो उतना ही ज़्यादा पॉल्यूटेड होता है, मतलब उतना ही ऑर्गेनिक मैटर उसमें ज़्यादा प्रेजेंट होता है। तो ऑर्गेनिक मैटर को जब डाइजेस्ट कर दिया तो ऑर्गेनिक का मैटर कम हो जाएगा, ऑर्गेनिक मैटर कम हो जाएगा तो उसकी बीओडी भी कम हो जाएगी। तो जैसे जैसे वो ऑर्गेनिक मैटर को डाइजेस्ट किया एयर की प्रेजेंस में, तो BOD refer to the amount of oxygen that would be consumed if all the organic matter in our liter of water were oxidized by the bacteria. अब वो कह रहा है कि जो बीओडी है, आप जानते हो ऑक्सीजन की डिमांड होती है वाटर में, कि जो ऑर्गेनिक मैटर को जब बैक्टीरिया कंज्यूम करता है तो उसे ऑक्सीजन चाहिए होता है और वो उसकी बीओडी अमाउंट होती है। तो बीओडी ज़्यादा कब होगी? जब ऑर्गेनिक मैटर ज़्यादा होगा, और ज़्यादा ऑर्गेनिक मैटर का मतलब पॉल्यूटेड वाटर होता है, ठीक है। तो जैसे जैसे बीओ इस तरह से हम सीवेज की बीओडी को रिड्यूस करने लग जाते हैं, रिड्यूस करते हैं उसका मतलब एयर की प्रेजेंस में बैक्टीरियाज को छोड़ देते हैं, उसको डाइजेस्ट कर देते हैं ऑर्गेनिक मैटर को, ठीक है। तो sewage water is treated till the BOD is reduce. The BOD test measure the rate of uptake of oxygen by the microorganism in sample of the water and then indirectly BOD is a measure of the organic matter present in the water. Time to time measure कर लिया जाता है। The greater the BOD of waste water more is its polluting potential. आप जानते हो कि बीओडी बढ़ेगी तो पॉल्यूशन की पोटेंशियल भी इंक्रीज होगी, वो मैंने आपको बता दिया पहले। अच्छा, इतना हो गया। अब बीओडी कम हो गई, मतलब ऑर्गेनिक मैटर कम बचा उसमें, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, once the BOD sewage of sewage और waste water is reduce significantly the effluent is then passed into the settling tank. अब क्या करना है, जब बीओडी कम हो गई पानी की, वाटर की, तो उसको सेटलिंग टैंक में ट्रांसफ़र करेंगे। सेटलिंग टैंक में क्या होगा, जब फ्लोक्स बने हैं ना इसके अंदर, फ्लोक्स मतलब गुच्छे बने हैं बैक्टीरिया के और फंगस के, तो उन फ्लोक्स को सेटल करने के लिए हम सेटलिंग टैंक में डालेंगे। वो फ्लोक्स हैवी हो जाएँगे और वो क्या करेंगे, सेडिमेंट टैंक में नीचे बैठ जाएँगे। This sediment is called activated sludge. और ये दूसरा सेडिमेंटेड टैंक है हमारा, एक प्राइमरी स्लज में, प्राइमरी ट्रीटमेंट में सेडिमेंटेशन टैंक था और ये दूसरा सेडिमेंटेशन टैंक है। तो पहले सेडिमेंटेशन टैंक में जो प्राइमरी स्लज बना था उसमें पेबल्स थे और स्लिट थी, सॉइल थी, लेकिन दूसरा सेडिमेंटेशन टैंक जो सेकेंडरी ट्रीटमेंट में हमने यूज़ किया है, इसमें जो बैठेगा, जो सेडिमेंट करने वाली चीज़ है वो फ्लोक्स है, मतलब बैक्टीरिया और फंगल का एसोसिएशन है, और इसीलिए इसको हम एक्टिवेटेड स्लज कहते हैं, ठीक है। तो ये जो सेडिमेंटेशन है उसको क्या कहेंगे हम, एक्टिवेटेड स्लज कहेंगे। A small part of activated sludge is pumped back into the aeration tank to serve as a inoculum. इनमें से थोड़ा सा एक्टिवेटेड स्लज किसमें डाल दिया जाता है, वो एरेशन टैंक जिसको हमने एजिटेट किया था, क्योंकि उसमें आप जानते हो ना कि थोड़े बैक्टीरिया अगर उसमें हम डाल देते हैं और उसे एजिटेट करते हैं तो वो रिप्रोड्यूस करने लग जाएँगे ऑर्गेनिक मैटर के प्रोडक्शन में, प्रेजेंस में, और वो रिप्रोड्यूस तभी तो करेंगे जब उसमें वो प्रेजेंट होंगे, तो उनमें डाल देंगे, वो उसमें ऑर्गेनिक मैटर को डाइजेस्ट करके अपना अमाउंट बढ़ा लेते हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा तो वहाँ डाल दिया, बचे कुछ स्लज का क्या करेंगे, एक्टिवेटेड स्लज को। अब देखो क्या करेंगे, जो उसमें बचा कुचा स्लज है ना, remaining part of the sludge is pumped into the large tank, ठीक है। रिमेनिंग स्लज के पार्ट को कहाँ डाल देंगे, लार्ज टैंक में डाल देंगे। और वो कौन सा टैंक होगा, जहाँ पे एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर्स होते हैं। कौन से टैंक में, एक दूसरे बड़े टैंक में जो बैक्टीरिया स्लज को डाइजेस्ट कर रहे थे वो कौन से थे हमारे, सॉरी ऑर्गेनिक मैटर को डाइजेस्ट कर रहे थे वो एरोबिक बैक्टीरिया थे। अब एरोबिक बैक्टीरिया को हमने बड़े टैंक में डाला जिसमें जो कि एयर टाइट टैंक, टैंक था, उसके अंदर एयर तो होगी नहीं तो वो तो मर जाएँगे इन एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, और उसके अंदर एनारोबिक बैक्टीरिया इंक्रीज हो जाएँगे, क्योंकि एनारोबिक बैक्टीरिया इस एयर टाइट टैंक में क्या कर सकते हैं, रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, जो एब्सेंस ऑफ एयर रिप्रोड्यूस करते हैं। तो दूसरे टैंक में एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर्स होंगे जो एनारोबिक स्लज को डाइजेस्ट करेंगे। Here other kind of bacteria which grow anaerobically, दूसरी तरह के बैक्टीरिया जो कि एयर की एब्सेंस में ग्रो करते हैं, digest the bacteria and fungus, और बैक्टीरिया फंगस को डाइजेस्ट कर देंगे। During this digestion bacteria produce a mixed of mixture of gases. इस डाइजेशन के दौरान बैक्टीरिया गैसेस प्रोड्यूस करेंगे। अब इस दौरान क्या प्रोड्यूस करेंगे, वो गैसेस प्रोड्यूस करेंगे। कौन-कौन सी, एक तो मीथेन करेंगे, हाइड्रोजन सल्फाइड करेंगे और कार्बन डाइऑक्साइड करेंगे। These gases form biogas and can be used as a source of energy as it is inflammable. <clears throat> हाँ, जो ये गैसेस हैं आप जानते हो बायोगैस में यूज़ होती हैं, बायोगैस में यूज़ होंगी ये गैसेस, तो इनको हम सोर्स, एनर्जी का सोर्स की तरह यूज़ कर लेंगे। गैस में जैसे हम यूज़ करते हैं, इन्फ्लामेबल होंगी, होती हैं ये। अब देखो भाई नेक्स्ट क्या है, effluent from the secondary treatment is plant. देखो यहाँ पे दो चीज़ें थी हमारे ऊपर, भूल मत जाना इस चीज़ को। जब हमने सेकेंडरी ट्रीटमेंट किया था ना यहाँ पे, तो साइड एक्टिव दूसरा सेडिमेंटेशन टैंक था, तो उसमें एक तो हमारा स्लज बना एक्टिवेटेड स्लज, तो एक्टिवेटेड स्लज को तो ये ट्रीटमेंट दे दिया। क्या दिया, स्लज को हमने किस में ट्रांसफ़र कर दिया था, एनारोबिक टैंक में ट्रांसफ़र करके एनारोबिक बैक्टीरिया ने एरोबिक बैक्टीरिया को डाइजेस्ट कर लिया था, ठीक है, और वहाँ से बायोगैस का प्रोडक्शन कर दिया, ठीक है। अब ऊपर वाला जो पानी बचा ना, साफ वाटर, उसे इफ्लुएंट बोला। सेकेंडरी इन्फ्लुएंट को हमने secondary treatment plant is generally release into the natural water bodies, और ऊपर वाले इफ्लुएंट को किस में डाल देते हैं, नेचुरल वाटर बॉडीज में ट्रांसफर कर देते हैं, ठीक है। एक aerial view of the such plant is shown in the figure 10.7 में आपको इस तरह का एक प्लांट दिखा रखा है, ये रहा, ठीक है। <clears throat> अच्छा, You can appreciate how microbes play a major role in the treating millions of the gallons of the waste water every day across the globe. ये याद रखने वाली चीज़ है कि जो ये microbes होते हैं ये एक बहुत मेजर रोल प्ले करते हैं इस तरह के वाटर को ट्रीट करने में। और पूरे वर्ल्ड में, मतलब पूरे ग्लोब की बात कर रहा है, पूरे वर्ल्ड में मिलियंस ऑफ गैलन, एक गैलन का मतलब होता है 3.7 लीटर, ठीक है, मतलब 4 लीटर अप्रॉक्स एक गैलन का मतलब। तो मिलियन गैलन्स वेस्ट वाटर को ट्रीट किया जाता है एवरी डे, प्रतिदिन मिलियन गैलन्स वाटर को ट्रीट किया जाता है पूरे वर्ल्ड में। This methodology, methodology has been practised for more than a century now. तो सेंचुरीज का बहुत, मतलब एक सेंचुरी से भी ज़्यादा इस मेथोडोलॉजी को हम यूज़ कर रहे हैं in almost all part of the world, और वर्ल्ड के सभी पार्ट्स में ये किया जाता है। टिल डेट, लेकिन आज तक no man made technology have been able to rival the microbial treatment of the sewage. लेकिन इस ट्रीटमेंट को आज तक कोई भी मैन मेड टेक्नोलॉजी टक्कर नहीं दे पाई है। राइवल का मतलब होता है प्रतिद्वंदी, कोई इसका भी पैदा नहीं हुआ है, मतलब कोई भी मैन मेड ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं आई जो इस प्रोसेस को इससे अच्छी हो, जो प्रोसेस, ठीक है। अच्छा आगे देखो, you are aware that due to the increasing urbanisation, आप जानते हो शहरीकरण बढ़ रहा है, sewage is being produce in much larger quantities ever before. पहले से बहुत ज़्यादा आज के टाइम में पॉल्यूशन और सीवेज वाटर आज के टाइम में प्रोड्यूस हो रहा है, लेकिन sewage treatment plant भी बढ़ने चाहिए जो कि आज नहीं हो रहा है। Sewage treatment plant नहीं बढ़ रहे हैं, लेकिन सीवेज बढ़ रहा है, सीवेज वेस्ट वाटर बढ़ रहा है, लेकिन sewage treatment plant नहीं बढ़ रहे हैं, जिसकी वजह से पॉल्यूटेड वाटर को डायरेक्टली रिवर्स में डिस्चार्ज कर दिया जाता है और जिससे हमारी रिवर्स पॉल्यूट हो जाती हैं और वाटर बॉर्न डिजीज़ इंक्रीज होती हैं हमारे ह्यूमन जनरेशन में। अब इसी चीज़ को ट्रीट करने के लिए minister of environment and forest, minister of environment and forest मतलब एम ई एफ, मैफ ने इनिशिएट किया गंगा एक्शन प्लान और Yamuna action plan. Ganga Yamuna हमारी मेजर रिवर्स हैं जिनमें फ्रेश वाटर होता है, जिनसे बहुत सारी कंट्रीज़, बहुत सारे स्टेट ऐसे हैं जो इन पर डिपेंड करते हैं वाटर के लिए। तो इन रिवर्स को क्लीन करने के लिए एक्शन प्लान्स चलाए और इनके अकॉर्डिंग इन पर वेस्ट water treatment सिस्टम बनाए गए, जहाँ से भी पानी इनमें डिस्चार्ज हो रहा है, इन नदियों में जहाँ से भी पानी डिस्चार्ज हो रहा है, उसी वहीं पर, उसी नाले पर क्या बना दिए गए, Sewage treatment plant बना दिए गए, जिससे कि जो पानी इनमें डिस्चार्ज हो रहा है वो ट्रीट करके इनके अंदर जाए। ठीक है, a visit to a sewage treatment plant situated in any place near you would uh would be a very interesting and educating experience. अगर आपके आसपास कोई Sewage treatment plant है तो आप उसे देखकर एक इंटरेस्टिंग एजुकेटिंग एक्सपीरियंस ले सकते हैं। इम्पॉर्टेंट है और अच्छा भी है आपके लिए जानने के लिए कि आज के टाइम में हम कितना वेस्ट वाटर करते हैं और उन्हें ट्रीट नहीं किया जा रहा है। तो एक गवर्नमेंट के लिए बहुत बड़ा काम होता है एक Sewage treatment plant बनवाना, क्योंकि एक Sewage treatment plant बनवाने का मतलब है कि आपने एक लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर को क्लीन किया, जो कि हम आज के टाइम में इतना वाटर वेस्ट करते हैं ना, उस वेस्ट वाटर को ट्रीट करना कितना मुश्किल होता है, ये लोग नहीं समझ पाते हैं और इतना अमाउंट में वाटर वेस्ट करते हैं। तो आगे से आज से सभी लोग जान चुके हैं कि हमें थोड़ा पानी वेस्ट करना चाहिए और सिर्फ जितनी हमें ज़रूरत हो उतना ही वाटर हम यूज़ करेंगे, क्योंकि फ्यूचर में आज के टाइम पे मुझे याद है कि आज से दस साल पहले शायद किसी तरह का मतलब ये सॉल्टी वाटर नहीं प्रेजेंट था। मुझे मेरे हिसाब से तो मैं तो मीठा पानी हर जगह यूज़ करती थी, लेकिन आज मैं देखती हूँ कि मेरे गाँव में, मेरे यहाँ हर जगह सॉल्टी वाटर है और पीने के पानी के लिए मतलब हमें पानी ख़रीदना पड़ता है। कितना मतलब सोच के भी ऐसा लगता है कि पीने के लिए पानी हमें ख़रीदना पड़ता है। पानी अगर हम ख़रीद रहे हैं तो कौन सी ऐसी चीज़ है जो हमें फ्री मिल सकती है? जो तो कितना मुश्किल होगा कि हम जब एक टाइम ऐसा आ जाएगा कि हम नहाने और कपड़े धोने के लिए भी पानी ख़रीदने ही लगेंगे। वो टाइम ज़्यादा दूर नहीं है, दस या बीस साल में वो आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन अगर हम उसे रोक सकते हैं अगर हम अपनी हैबिट्स में थोड़ा सुधार लाएँ। अच्छा ठीक है, thank you so much और पानी थोड़ा कम यूज़ करिएगा। ओके।